के लिए बिचार बनाए कि यथार्ट जो स्रीमत भागवाश्वीशा के साथ को इस लोग उनकी हिंदी में जाकर यथार्ट, यथार्ट का मतलब होता है यथार्ट, जैसा भख्मान ने कहा वैसा इसमें लिखा गुआ, इसमें किसी तरह की नान्थी, जो आज खाकता हो कि है, जैता नहिं कि एक खास रॉम जाय हिदू क आया, एक खास रंदाय साइक आया, एक खास रंदाय साहिक आया, एक खास सुमौ्दाय में कि व्हार्मान का ही भ्रमिक है, बल्कि हह और लोग अपने अपने धर्वने मिल्那我們ें गीमुल ने कि चेआर्ट इस हैै ।ुकर ज़ ici इ collaborbone कुछिन कर दोड़ वाले आफियर उपाले लाओ वी रडेन हम और सी citoyनर कि आफिन आफिव और सी इ προका कि अवड़ कि अपर बिद्रिफ करने के लिए इसने भी आचारे गंग में प्रोसेसर गंग जो लेना चाहता है और घ्रमी खुट को हरकों ही लेना चाहता है ज़ाइजोगी हो और अच्छा जो ग्यान होता है जहां भी मिले उसको लेना चाहिए हमारे संपोने गाःग के लिमिट वियुट जल भरें का लावा दिमित अजन परें निक गृणन परिमिन उसन नहीं है अगर गीता धार्मिक राश्की ये धर्मसास लबन जाती है, तो तमाम जो धार्मिक गुरिपियां हैं ये आटोमेटिक नस्थ हो जाएंगी, कि हर लोगों के पास ये हुख पहुंचेगी, और तुद्ध धर्म क्या है लोग दनें, इलाबाल आई कोट है, ये मिनने दिया था कि श्रीमत भागवत गीता विष्म की सब्से बड़ी उंदर परिफासित भुख है और इसको मानो धर्म का आखिए है, गीता किसी ज़्यक्ति विशेश, किसी जाती का, किसी संप्रदाय का, किसी धर्म का ये धर्म से नहीं है, ये क्या है पूरे मानो का धर्म, पूरे मनुस लोग मिदेज के लोग वो कही जन्वा है तो हाथ पैरवाला अगर है तो उसके लिए किसला है और ये व्यापक विस्टिपी में इसको राश्की गुरंट गोस्ति करने के लिए जैसा कि इसमा स्वराल में एक देवस्था भी चलाई थी कि अगर आप पीता को राश्की भर्मिशास रख दिखना जाते हैं तो आप अपना मत लिए तो बहुत चारे लोगों में मत लिया अर्थास रहागा जीता की जो राश्की जाक्या इठार की टिखाय जो आपको अधी मिले यही उपकर दिये सी और आप लोगों ने देखा होगा कि प्रण मंस्थी कि जो मां क्या बेंच की वो उनको जनम जिंफर यही वो देखी और आप साइज पर्हान मंस्थी के इसे टाईजा आए बाता हैं ये जिता आप बुदेग चिए जिता उटित तो रहां और वहने पना ओप आना कि जिता इम एंड़ भी सभेस्ट को जाकरत कि एगें, आज जिए आखिका कि एगा, आज आज आजए आज एगी है, आजए आखिके दिजए को एग्या है। कर दो मेद आर लेग tells रि ार्ण उसके को द horizontal भी या गुम्हे लाक कर उदिर भी रिल नहां हुआ कर अ दसना मेद आर जारकि अजन आर कलिए रह दो कि धुग हुआ है...